Hello everyone, last topic अपन ने पढ़ा था दोष की गति। आज हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं त्रियोरोगमार्ग। त्रियोरोगमार्ग के बारे में आपने थोड़ा बहुत तो सुन रखा होगा फर्स्ट ईयर में, थोड़ा डिटेल में आज बात करते हैं इसकी। तो त्रयोरोगमार्ग, त्रयो मतलब तीन, तीन रोग मार्ग कौन कौन से? रोग मार्ग मतलब जहाँ पर रोग होते हैं और कौन कौन से रोग होते हैं इन रोग मार्ग में वो भी पढ़ेंगे। तो तीन ही पॉसिबिलिटी होती है रोग होने की। शाखा आयुर्वेद के अकॉर्डिंग, शाखा में मर्म जो आपने 107 प्रकार की पढ़ी होंगी फर्स्ट ईयर के अंदर एनाटॉमी में, मर्म, अस्थि, संधि और कोष्ठ। तो तीन रोग मार्ग, जिनमें सबसे पहला रोग मार्ग है शाखा को रखा गया है, जिसको अपन बाहर, अभी डिटेल आएगा इनका, अभी थोड़ा शॉर्ट में लिखा हुआ है ऊपर। शाखा जिसको क्या बोला गया है, बाहर, बाह्य रोग मार्ग। मर्म, अस्थि, संधि को क्या बोला गया है, मध्यम रोग मार्ग, और कोष्ठ को बोला गया है आभ्यंतर रोग मार्ग। तो ऐसे करके ये तीनों रोग मार्ग होते हैं और इनके अंदर रोग होते हैं। आपको पूछा जाएगा कि कौन कौन से रोग कौन से रोग मार्ग में होते हैं। यहाँ से ऐसे दो नंबर में क्वेश्चन आएगा और थोड़ा नॉलेज के लिए पता होना चाहिए कि रोग मार्ग क्या है, इनकी इम्पोर्टेंस क्या है, कौन से रोग मार्ग में कौन सा रोग होता है। बड़ा क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से नहीं उठता है, उठेगा तो दो नंबर में क्वेश्चन उठता है यहाँ से। तो नेक्स्ट बात करते हैं शाखा, मर्म, अस्थि, संधि और कोष्ठ, ये इनमें क्या है, क्यों बोला गया है इनको रोग मार्ग? क्योंकि यहाँ पर दोषों का संचय होता है और जहाँ दोषों का संचय होगा वहीं पर रोग होंगे और जहाँ रोग होंगे उनको रोग मार्ग बोल दिया। अब इसकी इम्पोर्टेंस, कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, क्लिनिकल इम्पोर्टेंस क्या है रोग मार्ग की। तो रोग मार्ग की, जैसे कि इतना सारा अपन लोगों ने पढ़ा अभी तक, तो हम बात करते आ रहे हैं कि रोग सुख साध्य होता है, रोग कृश साध्य होता है, असाध्य होता है। तो उसका पता किस बेस पे लगाते हैं, मतलब उसको रोग को, रोग की साध्य साध्यता को पता करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, लेकिन उनमें एक तरीका और क्या होता है, रोग मार्ग। कौन से रोग मार्ग का रोग है उस हिसाब से भी हम देख सकते हैं कि ये रोग साध्य होगा या रोग असाध्य होगा। जिस रोग मार्ग के उसी, जैसे कि रोग मार्ग के आधार पर रोग की साध्य साध्यता का क्राइटेरिया डिसाइड किया गया। जैसे कि जो रोग एक ही मार्ग में प्रसरित होते हैं, प्रसरित मतलब फैलते, जो रोग एक ही मार्ग से, मान लो कि शाखा में हुआ केवल, या मर्म अस्थि में हुआ, या कोष्ठ में हुआ, यानी कि एक ही मार्ग में होना चाहिए। ये तीन रोग मार्ग हैं, उनमें से केवल अगर एक ही मार्ग में रोग हुआ तो वो कैसा होगा? सुख साध्य होगा। दो दो में हुआ, या तो शाखा में हो गया, कोष्ठ में भी हो गया, शाखा का भी रोग है, कोष्ठ का भी रोग है, और रोग कैसा हो, अगर दो मार्ग में प्रसृत हुआ है, भले ही वो पुराना है चाहे नहीं है, लेकिन अगर वो दो मार्ग में प्रसृत हुआ है, दो मार्ग से होके फैला है, तो वो कैसा होगा? कृश साध्य होगा, यानी कि बड़ी कठिनाई से ठीक होगा। हो सकता है उसमें अपन को शस्त्र कर्म करना पड़े, अग्नि कर्म करना पड़े, कई और कर्म करने पड़े, या फिर लंबे टाइम तक ट्रीटमेंट चलाना पड़े, वो कैसा होगा? कृश साध्य होगा। और जो मर्म अस्थि संधि में होगा, जो 107 मर्म बताए हैं उनमें हो या संधियों में हो गया अगर कोई रोग, तो वो कैसा होगा? याप्य होगा। याप्य का मतलब कि एक बार डिजीज हुई तो जब तक वो व्यक्ति जिंदा रहेगा तब तक उसको औषध लेनी ही पड़ेगी। हाँ जी, कोई कुछ कह रहा है? जब तक जब तक वो औषध लेगा, जब तक वो दवाइयाँ लेगा, तब तक उसका रोग ठीक रहेगा। जब भी वो दवाइयाँ बंद कर देगा तो क्या होगा? व्याधि उसे पुनः होने लगेगी। जैसे याप्य का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है डायबिटीज़। अगर अपन डेली रूटीन में जो अपन देखते हैं, जो अभी तक सुनते आ रहे हैं, उसमें जो डायबिटीज़ है वो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है याप्य का। डायबिटिक पेशेंट को एक बार डायबिटीज़ होने के बाद तब तक उसकी सांस है तब तक दवाइयाँ लेनी ही लेनी है, तब तक इंसुलिन लेना ही पड़ेगा उसको, अगर एक बार डायबिटीज़ हो गई तो। और क्या बोला है फिर लास्ट में कि जो तीन मार्गों में प्रविष्ट हो, यानी कि तीनों में हो गया, शाखा में भी हो गया, मर्म में भी हो गया, कोष्ठ में भी हो गया, इन सभी में हो गया, उसको क्या बोल दिया? असाध्य बोल दिया। यानी कि अगर पूरी बॉडी में ही रोग फैल गया या फिर दोष फैल गए तो वो क्या होगा? वो असाध्य होगा। तो एक तो ये क्राइटेरिया था इसका कि इससे अपन को इस रोग की साध्य साध्यता का ज्ञान हो जाएगा। दूसरा, चिकित्सा में क्या हेल्प करेगा ये अपनी चिकित्सा में हेल्प करने के लिए, आप थोड़ा सा आप लोग ध्यान से सुनिएगा कि अपन बात करते हैं कि शोधन चिकित्सा करवानी है हमको। शोधन करवाना है यानी कि पंचकर्म, इन शॉर्ट बोलूँ शोधन को तो कि पंचकर्म करवाना है। तो पंचकर्म शायद मैंने आपको पहले भी बताया होगा, नहीं बताया हो तो आज सुन लीजिए कि पंचकर्म जो है वो अपना मेनली जो काम करता है, जैसे पंचकर्म के दो मेन प्रोसीजर हुए, वमन और विरेचन, और बस्ती भी इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये तीनों जो मेन प्रोसीजर हैं वो किस पे काम करेंगे मेनली? वो काम करते हैं जीआईटी पर।
अब जीआईटी पर, यहाँ इस ट्रैक पर वो काम करेंगे। अब इस ट्रैक पर ही उसकी सारी जो अपन वमन में औषध ले रहे हैं कि वमन कराने के लिए औषध ली गई है या विरेचन कराने के लिए औषध ली गई है, तो वो जो औषध काम करेगी अपना, वो औषध काम कब करेगी, उस औषध का काम क्या है? जैसे वमन के लिए जो औषध दी गई है उसका काम है प्रकोपित कफ को बाहर निकालना। विरेचन के लिए जो औषध दी गई है उसका काम है पित्त को बाहर निकालना। ये इनके काम है। अब ये औषध काम कब करेंगी? ये काम तभी तो करेंगी जब कफ उस स्थान पर हो, जीआईटी में, जीआईटी में हो। जीआईटी बोले तो इन द सेंस आमाशय में अगर कफ होगा तभी तो वो औषध काम करके उसको बाहर निकाल सकेगी। या पित्त की अपन बात करें, पित्त उस स्थान पर होगा तभी तो वो उस औषध के थ्रू बाहर निकलेगा, औषध के सहायता से वो बाहर निकलेगा। तो कहने का मतलब है कि पंचकर्म करवाते हैं तो ये जो आमाशय हुआ, पक्वाशय हुआ, ये रेक्टम, मलाशय, ये सब क्या है अपने, ये है कोष्ठ, ये शाखा नहीं है, ये कोष्ठ हैं। कोष्ठ हैं, जब तक दोष कोष्ठ में है तभी वो औषध उस पर काम करके उन्हें बाहर निकालेगी। तब, क्योंकि हम पंचकर्म में क्या बोलते हैं कि जो अपना नज़दीकतम मार्ग होता है उसके थ्रू हम उस दोष को बाहर निकालते हैं। जैसे कफ के लिए मुख के द्वारा वमन करा दिया, पित्त के लिए विरेचन करा दिया अपने नज़दीकतम मार्ग से, और वो मार्ग किसके अंदर आ रहे हैं? जीआईटी के अंदर। अब कहने का मतलब है कि जो भी औषध ली है वो सबसे बेस्ट काम कब करेगी? वो सबसे बेस्ट काम तब करेगी जब वो दोष, वात बोलूं, पित्त बोलूं या अन्य कोई दोष, वो अगर अपने स्थान कोष्ठ में है तब वो उसको बेस्ट अच्छे तरीके से उसको बाहर निकाल सकती है। अगर दोष, अब एक दूसरा आ, दूसरा तरीका समझने का कि हम पंचकर्म करवा रहे हैं, पंचकर्म से पहले सबसे पहले बोला जाता है कि पूर्व कर्म करवाओ। पूर्व कर्म के अंदर आते हैं स्नेहन और स्वेदन मेनली। तो स्नेहन और स्वेदन का क्यों, क्या है इम्पोर्टेंस? स्नेहन और स्वेदन का इम्पोर्टेंस ये था कि जो दोष बाहर हैं, बाहर बोले तो कोष्ठ से बाहर, यानी कि शाखा में है, मर्म अस्थियों में है, उन दोष को कोष्ठ में लाने के लिए हमने स्नेहन करवाया और स्वेदन करवाया। ये प्रक्रिया करवाने के बाद फिर हम देते हैं प्रधान कर्म, यानी कि वमन और विरेचन। तो हमारा कन्वीनियंस, हमारा इजी वे क्या है दोष को बाहर निकालने के लिए कि दोष कोष्ठ में होने चाहिए, तब हम उन्हें बाहर निकाल सकते हैं। तो उसके लिए हमें रोग मार्ग का पता होना चाहिए कि अगर दोष शाखा में है तो शाखा से हमें कोष्ठ में लाने के लिए जो प्रोसीजर करने हैं पहले वो करो, उसके बाद पंचकर्म देना है। यानी कि अगर रोग शाखा में है और आप उन्हें शाखा से कोष्ठ में नहीं लाए तो अगर आपने पंचकर्म दे दिया तो वो रोग ठीक होने की बजाय और बढ़ जाएगा। समझ में आने वाली बात इतनी सी कि पंचकर्म के लिए दोष का कोष्ठ में होना आवश्यक है, और कोष्ठ में होने के लिए हमें इसका पता होना चाहिए, किसका, रोग मार्ग का, कि अगर शाखा में है तो कोष्ठ में लाओ, मर्म अस्थि संधि में उन्हें कोष्ठ के थ्रू बाहर निकालना है तो कोष्ठ में लेके आओ। इसके लिए हमें रोगमार्ग का ज्ञान होना चाहिए। तो सेकंड पॉइंट की अपन बात करते हैं कि मार्ग भेदानुसार चिकित्सा में भिन्नता, यानी कि कि पंचकर्म का जो मुख्य सिद्धांत है, जैसे मैंने आपको बताया कि पंचकर्म है वो किस पे मेन काम करेगा, जो कोष्ठगत दोष हैं उनको बाहर निकालने के लिए पंचकर्म अपन यूज करते हैं कि ये दोष कोष्ठ में है और हम वमन की औषध दी या विरेचन दी या बस्ती लगा दी तो ये दोष बाहर निकल गए। तो इसके लिए दोष का कोष्ठ में होना जरूरी है। तो संशोधन से पूर्व दोष कोष्ठ में स्थित होने चाहिए। आपको समझ में आ गया, क्योंकि संशोधन बोले तो पंचकर्म, पंचकर्म भी बोले तो वमन और विरेचन मेनली। तो इसके लिए कोष्ठ में होना जरूरी है, क्योंकि ये केवल जीआईटी पर ही काम करेगा। वमन की औषध ये नहीं करेगी कि कफ और कहीं स्थित है तो उसको पहले मैं कोष्ठ में ले आती हूँ तो फिर बाद में निकाल देंगे, नहीं, कफ को हमें पहले कोष्ठ में लाना ही पड़ेगा। वो वमन की औषध वहाँ स्थित कफ पर ही काम करेगी। हो सकता है उसका प्रभाव थोड़ा और हो जाए और इधर उधर का कफ आ जाए, लेकिन जो मेन इम्पैक्ट आएगा वो केवल कोष्ठगत दोष का ही आएगा। तो यदि दोष कोष्ठ में न रहकर शाखागत हों तो पंचकर्म से दोष अधिक कुपित हो जाते हैं। अभी बताया मैंने आपको कि अगर हम दोष को कोष्ठ में नहीं ला पाए, हमें ज्ञान ही नहीं है कि दोष कोष्ठ में है या दोष शाखा में है। हमारे पास पेशेंट आया, उसने ऐसी कुछ कंप्लेन की, हमें लगा कि इसका कफ कुपित है, लेकिन हमने ये चेक नहीं किया कि इसका कफ शाखा में है या कोष्ठ में है, और हमने बिना जाने ही उसको वमन दे दिया, तो क्या होगा, तो उसको और विकार बढ़ जाएंगे, सही होने की बजाय बढ़ जाएंगे, क्योंकि कफ तो उस स्थान में था ही नहीं। वमन की औषध तो अपना काम करेगी, वो वमन कराएगी, और वो वहाँ कुपित कफ को ना निकाल के क्या करेगी, और धातुओं को निकालने का काम करेगी, तो क्या होगा, वायु कुपित हो जाएगी। इसलिए क्या होगा, इसलिए जिस दोष के लिए जो पंचकर्म दिया गया है या कि वमन या विरेचन दिए गए हैं, उनका उस कोष्ठ में होना जरूरी है, तभी हमें पंचकर्म देना है, वरना नहीं देना है। इसलिए कोष्ठ में दोषों को लाने के लिए क्या है, रोगमार्ग का ज्ञान होना चाहिए। तो तभी हमें पता होना चाहिए कि इस रोग का पेशेंट आया, अच्छा ये रोग तो इस रोग मार्ग का है और इस रोग में हम ये वाला कर्म दे सकते हैं। तो हमें पहले क्या करना है, उस दोष को कोष्ठ के अंदर लाना है। अब कैसे लाएंगे वो भी अपन डिटेल में बात करेंगे कि कौन सी विधि द्वारा शाखा से कोष्ठ में लाया जाता है या किस प्रक्रिया द्वारा ये जो कोष्ठ के अंदर ही रहते हैं। जैसे एक स्वस्थ व्यक्ति है, उसके अंदर तो दोष कोष्ठ में ही रहेंगे, मेजर मेजोरिटी जो होगी उसकी कोष्ठ के अंदर ही रहेगी। कि कफ का अपना उर प्रदेश स्थान है, पित्त का आमाशय बता दिया चरक ने, और वायु का पक्वाशय बोल दिया, ये स्थान बता दिए। मेजोरिटी मेजर स्थान तो यही है, यहीं रहेंगे दोष। लेकिन जैसे कि अपन बात करें, अब अगर वो शाखा में फैल गए तो फिर क्या है, हमें उन्हें कोष्ठ में लेके आना होगा। तो तीन रोग मार्ग हुए। पहला रोग मार्ग आता है शाखा। अब शाखा रोग मार्ग, अब शाखा के अंदर किसको इंक्लूड किया गया है, यानी कि हम किस चीज़ को शाखा बोलेंगे। भाई हम शाखा बोल रहे हैं तो हमें पता भी तो होना चाहिए कि ये चीज़ शाखा के अंदर आएंगी, यानी कि बाह्य रोग मार्ग, शाखा को बाह्य रोग मार्ग बोला गया है, बाह्य रोग मार्ग। और मर्म अस्थि संधि है, इनको मध्यम रोग मार्ग, और कोष्ठ को क्या बोला गया है, आभ्यंतर रोग मार्ग। तो जो बाह्य रोग मार्ग है उसमें आ रही है शाखा, और शाखा में किस किस को माना गया है, रक्त आदि छह धातु हैं। अब जो रस धातु है उसको क्यों नहीं माना गया, क्योंकि जब आप देखते हो रस रस धातु, सभी धातुओं के अपने सार पुरुष होते हैं, तो जब भी आप सार पुरुष देखते हो तो आपने फिजियोलॉजी के अंदर पढ़ा होगा, रस धातु का सार पुरुष, रस सार पुरुष ना बोल के उसको क्या बोलते हैं, त्वक सार पुरुष। इसलिए यहाँ पे जो त्वचा उसी के अंदर रस धातु को इंक्लूड कर लिया गया है, क्योंकि रस धातु हृदय से होकर सर्व शरीर में फैलती है और त्वचा भी क्या होती है, सर्व शरीर में होती है, इसीलिए त्वचा को रक्त आदि छह धातु हैं। रक्त के बाद की जो छह धातुएं बचती हैं, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, ये इन सभी को क्या माना गया है, बाह्य रोग मार्ग माना गया है। तो आपको ये याद होना चाहिए कि शाखा में या फिर बाह्य रोग मार्ग में किस कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, त्वचा और रक्त आदि धातुएं, ये बाह्य रोग मार्ग हैं। अब अब आप एक सिंपल सी चीज़, अब इसमें स्किन आ रही है, ठीक है। अब इसके रोग मार्ग की बात करते हैं कि शाखागत रोग मार्ग कौन से होंगे, तो आपको सारे स्किन डिसऑर्डर इसके अंदर लिखने हैं। रोग मार्ग यानी कि कौन कौन से इस जो शाखा के अंदर कौन कौन से रोग होंगे, तो सारे स्किन डिसऑर्डर इसके अंदर आ जाएंगे। देखो जैसे कि अब ये जो कोटेशन लिख दिया गया है वो थोड़ा सा आप इस पर ध्यान मत दीजिएगा अभी, बस एक बार इसको रीड कर लीजिएगा, क्योंकि ये कोटेशन और हिंदी सेम ही है, कुछ अलग नहीं है, बस अलग अलग इसको लिखना है। तो आप हिंदी में इतना याद रखिएगा कि शाखागत के अंदर सारे स्किन डिसऑर्डर आते हैं। तो जो जैसे कि अपन बात करते हैं, अभी पहले देखते हैं, चर्मकील हो गया, अधिमास, मशक, कुष्ठ, व्यंग, ये सारे स्किन के डिसऑर्डर हैं, स्किन में होने वाले विकार हैं, वो सारे इसके अंदर आ जाते हैं। अब जैसे कि एक सेकेंड, जैसे इसमें लिखा है गलगंड, गलगंड को किसके अंदर रखा गया है? शाखागत के अंदर, क्योंकि गलगंड अपन अगर स्रोतस के हिसाब से देखें तो कौन से स्रोतस में आ रहा था ये? मांसवय में और मेदवय में, तो इन स्रोतस में आएगा। और वो स्रोतस कौन सी धातुओं के ही स्रोतस होते हैं, तो इसलिए गलगंड इसमें आ गया। पीड़का, अलजी, अपची, ये सारे क्या हैं? स्किन डिसऑर्डर हैं। अब इनमें ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं होता है। पीड़का में फुलसी हो गई, अलजी में रैशेस हो गए, वो इनका डिटेल डिस्क्रिप्शन कहीं मिलता तो है नहीं कि अलजी ये है, अपची ये है, इसीलिए इन सबको एक साथ इंक्लूड करके बोल दिया जाता है कि ये सारे क्या हैं? त्वचा के विकार हैं। चर्मकील, अधिमास, मांस की वृद्धि हो गई, ग्रंथि हो गई, उसको ही क्या बोल दिया? अधिमास बोल दिया। मशक, जो तिल तिल हो जाती हैं, ब्लैकिश ब्लैकिश तिल हो जाते हैं, उनको क्या बोल दिया? मशक। या कुष्ठ, कुष्ठ के अंदर तो कई आचार्यों ने कुष्ठ को सभी त्वचा के विकारों को एक जो छोटे से शब्द में बोल दूं उनको कुष्ठ बोल दिया गया है कि जितने भी स्किन के डिसऑर्डर होंगे तो कई आचार्यों ने उन्हें क्या बोल दिया है कि ये कुष्ठ है। यानी कि विसर्प हो तो कुष्ठ के अंदर रख दिया उन्होंने, विपादिका हो, दद्रु हो, अलसक हो, या भी जब कुष्ठ पढ़ेंगे उसके अंदर इसके अठारह भेद आएंगे, वहाँ देखेंगे अपन। व्यंग, विसर्प, विसर्प किससे हो रहा है? मेनली रक्त व स्रोतस की व्याधि होती है विसर्प। तो इसके अंदर सभी स्रोतस आ रहे हैं, तो आपको जो भी स्रोतस की व्याधि याद आए उनको ये लिख देना है। लेकिन अगर आप मान लो भूल जाते हो कि एग्जाम में आपको याद नहीं आ रहा है क्या लिखना है, तो केवल आप त्वचा को याद रखिए, फिर आप इसके अंदर लिख के आ सकते हो कि सारे जो स्किन के डिसऑर्डर होंगे वो बाह्य रोग मार्ग के अंदर आएंगे। गुल्म, अर्श, विद्रधि, ये सारे रक्त की विकृति से होते हैं, तो रक्त व स्रोतस की विकृति से होने के कारण भी इनको इसमें रख दिया गया है। अब एक इम्पोर्टेंट बात जो आगे आएगी कि जैसे गुल्म को किसके अंदर और माना गया है, अर्श को कहाँ और माना गया है, विद्रधि को कहाँ और माना गया है, वो अभी अपन नेक्स्ट बात करते हैं। अब देखते हैं मध्यम रोग मार्ग, मध्यम मार्गगत रोग। अब ये कौन से होंगे? अब मध्यम रोग मार्ग में क्या क्या आ रहा था? अस्थियां, मर्म और संधि। मर्म, अस्थि, संधि, इन तीनों को मिला के क्या बोल दिया कि जो भी रोग मर्म में हुआ, अस्थि में हुआ या संधि में हुआ, जैसे कि अपन बात करें संधिवात की, वात रक्त की, तो उनको कि, किसके अंदर रख दिया? मध्यम रोग मार्ग के अंदर रख दिया कि जो भी इनसे होगा। या फिर आप एक चीज़ और समझ सकते हो कि जो मेनली अगर अपन बात करते हैं अस्थि और संधि के अंदर किसका स्थान है? हाँ जी, अस्थि और संधि के अंदर किसका स्थान बताया गया है? वात का स्थान बताया है, आप पिछली क्लास में पढ़ चुके हो बात। तो इसके अंदर सिर्फ याद रखने के लिए बता रही हूँ कि अस्थि और संधि के अंदर वात का स्थान है, यानी कि मध्यम मार्गगत जो रोग होंगे उनमें अगर डोमिनेंसी की बात करूं, दोष की डोमिनेंसी की बात करूं, तो वो होगा वात प्रधान, यानी कि जो भी वात प्रधान डिसऑर्डर होंगे वो हमें मध्यम मार्गगत रोग में देखने को मिलेंगे। सारे मेनली अपन जो भी वात व्याधियाँ होती हैं, वात व्याधि भी आपके एक चैप्टर है फिजियोलॉजी सॉरी Pathology सेकंड के अंदर, वात वात व्याधि एक बड़ा चैप्टर है, उसके अंदर सारे डिसऑर्डर आएंगे। यानी कि ये बोल लूँ मैं कि वात के नानात्मज, वात के नानात्मज कितने होते हैं? अस्सी। तो वो उनमें से जो डिजीज होंगी, जो मर्म अस्थि संधि रिलेटेड होंगी, वो कहाँ आएंगी? मध्यम मार्गगत रोग में। तो याद रखने के लिए आपको इतना याद रखना है कि इसमें वात की प्रधानता रहेगी, तो जो डिसऑर्डर होंगे वो मेनली वातज होंगे। और मर्म अस्थियों के अंदर जो अस्थि और संधि है इसके अंदर वात का स्थान है, इसलिए भी आपको ये याद रखना है कि मध्यम मार्ग में कौन से होंगे? वातज डिसऑर्डर होंगे। अब देखिएगा पक्षवत पैरालिसिस, इसकी अगर अपन बात करते हैं तो ये वात व्याधि है, वात का नानात्मज है। जो पैरालिसिस है, पैरालिसिस नर्वस सिस्टम से रिलेटेड है, तो नर्वस सिस्टम को किससे कोरिलेट किया गया है? वात से कोरिलेट किया है आयुर्वेद में। पक्षग्रह, अब पक्षग्रह में क्या होता है? पैरालिसिस। अब पैरालिसिस और पक्षग्रह में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। पैरालिसिस में, अब आयुर्वेद पैरालिसिस के बारे में क्या बोलता है? आयुर्वेद बोलता है कि या तो बॉडी का आधा पार्ट, या तो हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली आधा पार्ट जो एकदम काम करना बंद कर दे, आधे पार्ट की सिरा और कंडरा यानी कि टेंडन, लिगामेंट, वेन्स, जो भी उसमें जो भी सप्लाई देता है, किसके लिए? एक्टिविटी के लिए, वो सारी बंद हो जाए, वो तो होता है पक्षवध। और पक्षग्रह में कोई भी डिफरेंस नहीं है, पक्षवध को भी यही बोला गया है, क्योंकि जैसे कि कई आचार्यों ने, जैसे अर्दित के बारे में भी माधव निदान ने यही बोला है कि अर्दित में भी पक्षवध की तरह ही होगा कि बॉडी का आधा पार्ट है वो नंब हो जाएगा, उसमें कोई भी एक्टिविटी नहीं होगी। लेकिन कई आचार्य क्या बोलते हैं, अर्दित को केवल फेशियल पैरालिसिस, जिसमें जो अपनी फेशियल नर्व है उसका अगर पैरालिसिस हुआ तो उसको अर्दित बोला है। तो पक्षग्रह में ये भी हो सकता है कि कोई एक पार्ट का, और पैरालिसिस हो सकता है पूरी बॉडी का, तो वो डिपेंड करता है उन्होंने किस बेस पे नाम दिया है। तो अभी इनमें कोई डिफरेंस नहीं है, पक्षगत, पक्षवध और पक्षग्रह में मेनली कोई डिफरेंस नहीं है। बस इतना सा डिफरेंस समझ सकते हैं कि पक्षग्रह में क्या होगा कि कोई ना कोई सॉरी हाफ बॉडी की या कोई एक पार्ट का पैरालिसिस हो रहा है, या उसकी पावर चली गई। पावर क्या, जैसे कि हाथ की अपनी ग्रिप होती है पकड़ने की, अगर हाथ काम नहीं कर रहा है तो उसको पक्षग्रह बोल दिया, अकेला हाथ काम नहीं कर रहा है तो उसको पक्षग्रह बोल दिया। पूरी बॉडी एक साइड से, पूरे एक बॉडी का पार्ट मूव नहीं कर पा रहा है तो उसको पैरालिसिस बोल दिया, या पूरी ही बॉडी मूव नहीं कर पा रही है तो भी उसको पैरालिसिस बोल दिया। तो इसमें कुछ खास डिफरेंस अपन कर नहीं सकते। अपतानक, अपतानक बोले तो टिटनस। अब अपतानक के अंदर ये सारी जो वात व्याधि के अंदर आपकी ये सारी डिजीज आएंगी। अपतानक के अंदर होता क्या है कि जो अपनी जो वर्टिब्रा है या जो अपना पीछे का बात करें, पीछे का हिस्सा जो रीढ़ की हड्डी की बात करते हैं, वर्टिब्रा है, ये सारी कैसी स्ट्रक्चर बना लेती हैं, धनुष के जैसा स्ट्रक्चर हो जाता है। यानी कि जो बॉडी बेंड होगी वो लाइक स्ट्रक्चर में बॉडी बेंड हो जाती है। यानी कि अगर इमेजिन करो कोई पर्सन लेटा हुआ है, लेकिन वो किस कंडीशन में लेटा हुआ है कि उसकी ओसीपिटल बोन और एंकल बोन, केवल यही पार्ट ज़मीन को टच करेगा, बाकी की पूरी बॉडी हवा में रहे। तो कैसा स्ट्रक्चर बनेगा, धनुष के जैसा। तो वही होता है अपतानक व्याधि में। वायु की वजह से जो वहाँ की जो पूरी बॉडी है वो बेंड हो जाती है। जैसे आप लोगों ने, कई लोगों ने सुना होगा, कई लोग कुबड़े हो जाते हैं नीचे की तरफ, विनाम जो बोलते हैं, झुक जाना बॉडी का, इसमें बॉडी पीछे की तरफ झुक जाती है। ओपस्थिटोमस टर्म यूज की जाती है क्लिनिकली इसके लिए। तो उसको क्या बोला है, अपतानक। वो भी किसकी वजह से होगा, वायु की वजह से होगा। अर्दित फेशियल पैरालिसिस, ये भी वात व्याधि के अंदर आएगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं शोष और राजक्षमा। अब शोष और राजक्षमा को इसमें रखा गया है। अब याद ये रखना है कि जो जो राजक्षमा है, मेनली अपन क्या बात करते हैं कि ये तो लंग्स की डिजीज है, लेकिन आगे जाके इसमें क्या होता है, धातु का क्षय होता है, वायु का प्रकोप होता है, इसलिए वात प्रकोप के कारण इसको मध्यम रोग मार्ग के अंदर रख लिया। बाकी अस्थि और संधियों से राजक्षमा का कोई कोरिलेशन नहीं है। शोष, शोष में भी क्या होता है, धातुओं का क्षय होना वात प्रकोप के कारण। अस्थिशूल, संधिशूल, अस्थि और संधि के कारण अस्थिशूल, जितने भी अस्थिशूल होंगे अस्थि में हो रहा है, अस्थि कहाँ है, मध्यम रोग मार्ग में, तो जो भी अस्थि का शूल होगा उसको मध्यम रोग मार्ग के अंदर रख दिया। गुदभ्रंश, गुदभ्रंश जिसमें क्या होता है वो आ, क्या बोलते हैं उसको, प्रोलैप्स की कंडीशन हो जाती है, एनल प्रोलैप्स हो जाए, रेक्टम का प्रोलैप्स हो जाए। प्रोलैप्स मतलब कोई भी जो ऑर्गन या कोई भी टिश्यू ऑर्गन जो अपनी मेन एनाटॉमिकल पोजीशन पे था रेक्टम की जो मेन पोजीशन थी उस जगह से वो बाहर निकल आए तो उसको क्या बोलते हैं? प्रोलैप्स बोलते हैं। यानी कि अगर रेक्टम एनस के थ्रू निकलकर बाहर आ जाए तो क्या बोल दिया उसको? गुदभ्रंश बोल दिया। अब इसको मर्म के कारण इसके अंदर रखा है कि ये मर्म का रोग है इसलिए इसको रखा है। हिक्का, हिक्का वात कफज व्याधि, मेनली वातज होने के कारण इसको मध्यम रोग मार्ग में रखा है। सिर हिस्ते सॉरी सिर हृदय व बस्ती के रोग। क्यों सिर हृदय और बस्ती के रोग क्यों? क्योंकि जो तीन प्रधान मर्म हैं वो कौन है? सिर, हृदय और बस्ती। जो 107 मर्म जो मानी गई हैं उनमें प्रधान मर्म कौन है? सिर, हृदय, बस्ती। तो इनसे रिलेटेड जो भी रोग होंगे वो किसके अंदर आएंगे? वो आएंगे मध्यम रोग मार्ग के अंदर। अब बस्ती से रिलेटेड जो भी व्याधि हो, मूत्र व स्रोतस की हुई या कोई भी हुई, या सिर से रिलेटेड जो भी शूल वगैरह हुए, वो सब इसके अंदर आएंगे। हृदय के सारे विकार इसके अंदर आएंगे, किसमें? मध्यम मार्गगत रोग में। फिर नेक्स्ट बात करते हैं आभ्यंतर, जो है अपना थर्ड पॉइंट, आभ्यंतर रोग मार्ग। अब आभ्यंतर को किससे आ, क्या नाम दिया है हमने दूसरा इसका? कोष्ठ को। जो कोष्ठ है उसी को क्या बोला है? आभ्यंतर रोग मार्ग बोला है। अब इसके अंदर हालांकि किसी में भी ये बोला गया था पहले कि एक मार्ग में होगा तो सुख साध्य होगा, दो में होगा कृसाध्य होगा, तीनों में हो रहा है असाध्य होगा। तो जो कोष्ठ है उसके अंदर होने वाली डिजीज किसी भी प्रकार की हो सकती है, सुख साध्य भी, कृसाध्य भी, याप्य और असाध्य। डिपेंड करता है उसके दोष पर, उसकी फैलने की प्रवृत्ति पर और उसके कितने काल तक रहने पर, यानी कि कुछ दिन में ही ठीक हो जाती है या लंबे टाइम तक चलती है, वो उस चीज़ पर डिपेंड करेगा। या फिर उसमें कौन-कौन से दोष का इन्वॉल्वमेंट है, कौन-कौन से स्रोतस की विकृति हुई है, धातु क्षय हुआ है या नहीं हुआ, तो इस पर डिपेंड करेगा रोग का साध्य और असाध्य होना यहाँ पर। अब बात करते हैं अब सभी कोष्ठ के अंदर, अब कोष्ठ में आप सबको ले लेना, स्टमक हुआ, लंग्स से रिलेटेड हुआ, वो सारे इसके अंदर आ जाएंगे। सभी जो व्याधियां हैं वो इसके अंदर आ जाएंगी। जैसे कि बात करते हैं ज्वर। ज्वर की स्टार्टिंग कहाँ से होती है? ज्वर होता पूरी शरीर में है, लेकिन स्टार्टिंग हमेशा कहाँ से होती है? आमाशय से। ज्वर फैलता कहाँ से है? आमाशय से। क्यों? क्योंकि ज्वर का जो मेन निदान है वो है आम, कि आम का निर्माण होता है तो आम का निर्माण होने से अग्निमांद्य होता है और वो अग्नि अपने स्थान से बाहर निकल जाती है। तो इसलिए ज्वर को कहाँ रखा गया है? आभ्यंतर रोग मार्ग में। अतिसार, सारे जो रोग हैं वो आपको नाम से ही समझ में आ जाएगा कि हाँ ये कोष्ठ के रोग हैं।
अतिसार हुआ, सर्दी, वॉमिटिंग स्टमक से हो रही है, अलसक जो भोजन है अलसीभूत होकर, आलसी होकर कहाँ पड़ा है, आमाशय में, यानी कि कोष्ठ में। विसूचिका, विसूचिका में भी क्या होता है, वो जो भोजन है उसका जो दुष्ट भोजन है, या फिर आम बोलूं या जो अजीर्ण होने के बाद जो दुष्ट भोजन है वो दोनों मार्ग से प्रवृत्त होता है, आ, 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 वमन के थ्रू और विरेचन के थ्रू, यानी कि उसमें अतिसार भी होगा, उसमें सर्दी भी होगी। तो वो जो दोष है, जो मेन कॉज है, स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है, कोष्ठ से, आमाशय से, इसीलिए क्या है, विसूचिका को भी अभ्यंतर में रखा है। कास श्वास हिक्का इंपॉर्टेंट, हिक्का को दोनों में रखा गया है, हिक्का को इसमें भी रखा गया है और हिक्का को यहाँ भी रखा गया है। एक सेकेंड, वो उसमें गलत लिखा हुआ है, सॉरी। हिक्का मध्यम में नहीं आएगी, हिक्का आभ्यंतर में ही आएगी, आप लोग उसे कट कर लीजिएगा। हिक्का मध्यम में नहीं आएगी, मैं रिपीट कर रही हूँ, हिक्का मध्यम में नहीं है। कोटेशन देखिए, शायद हिंदी में मिस्टेक हुई है लिखने में, कोटेशन में देखिए हिक्का कहीं भी नहीं है, केवल यहीं आएगी हिक्का, क्योंकि जो हिक्का है वो कफज व्याधि है, कोष्ठ के अंदर से होने वाली व्याधि है। हिक्का की जो स्टार्टिंग है कहाँ से मानी गई है, नाभि से, नाभि से हिक्का की उत्पत्ति होती है और नाभि कोष्ठ के अंदर ही आएगा। उत्पत्ति के आधार पर अगर अपन देखते हैं तो हिक्का है वो नाभि से उत्पन्न होती है। जब हिक्का की संप्राप्ति देखेंगे, हिक्का के भेद देखेंगे, वहां आएगा। कास श्वास लंग्स की डिजीज है। उदर रोग, जो भी आना, आना कहाँ होता है, आमाशय में होता है, पक्वाशय में होता है, आना। उदर रोग, सारे उदर रोग भी किसके अंदर आएंगे, आभ्यंतर में आएंगे। प्लीहा, प्लीहा भी कहाँ है, ट्रंक, जो भी ट्रंक के अंदर आ गया वो सारा क्या हो गया, आभ्यंतर। केवल ट्रंक के अंदर किसे छोड़ना है, हृदय को छोड़ना है, बस्ती को छोड़ना है। बाकी के जो भी ऑर्गन होते हैं ट्रंक रीजन के अंदर, उनसे होने वाली सारी डिजीज किसके अंदर आ जाएंगी, आभ्यंतर के लिए। फिर उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट देखिए यहाँ पर, विसर्प, शवथु, गुल्म, अर्श, विद्रधि। और कहाँ देखा है, विसर्प, शवथु, गुल्म, अर्श, विद्रधि, यानी कि ये जो रोग हैं ये शाखा में भी होते हैं और ये कोष्ठ में भी होते हैं। याद रखना है, सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है यही कि शाखा में भी हो रहे हैं। पीजी के, पीजी एंट्रेंस के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है, विसर्प रोग है, हम केवल टिक करके आ जाते हैं कि बाह्य या तो आभ्यंतर, वहाँ पे दोनों क्लिक नहीं कर पाते हैं, कोई भी एक याद रह जाता है। तो ये याद रखना है कि विसर्प, शोथ, गुल्म, अर्श, विद्रधि, ये सारे आभ्यंतर के अंदर आएंगे। अब आभ्यंतर के अंदर यहाँ पर तो बोल दिया इसका कारण कि रक्त व स्रोतस इन्वॉल्व है, और यहाँ पर बोल दिया कि जो रक्त व स्रोतस है वो इन्वॉल्वमेंट, जैसे कि गुल्म है, गुल्म के स्थान पांच बताए हैं। अर्श जो है, अर्श मेनली कहाँ हो रहा है, ट्रंक वो सॉरी ये एलिमेंट्री कैनाल के जो है एनस में हो रहा है अर्श, तो वो जो कोष्ठ में भी माना गया है कुछ ऑर्गन को और इसमें भी मान करके इनको दोनों के अंदर रख दिया गया है। विसर्प है, पूरी बॉडी में फैलता है, त्वचा में फैलेगा, कोष्ठ में भी फैलेगा, सब जगह फैलेगा। शवथु है, इन्फ्लामेशन है, कहीं भी हो सकता है, इंटरनल भी हो सकती है, बाहर से हमें दिखाई भी दे सकती है। इसलिए इन सारी डिजीज़ को बाह्य में भी रखा गया है और आभ्यंतर में भी रखा गया है। तो आपको ये याद रखना है, सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट यही था। बाकी इसके अंदर तो यही यही चीज़ें थी कि तीन रोग मार्ग हो गए, बाह्य, मध्यम और आभ्यंतर। कौन से में कौन से रोग हो रहे हैं आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना याद रखना है कि सारे स्किन डिसऑर्डर होंगे वो बाह्य में आ गए, जो वातज व्याधियाँ हैं वो मध्यम में आ गई, और जो भी ट्रंक से रिलेटेड जो भी ऑर्गन लगे आपको उससे रिलेटेड जो भी डिसऑर्डर होंगे वो आभ्यंतर के अंदर आएंगे। अभी आप लोग वापस से ज्वाइन कीजिएगा, ये एंड होने वाली है क्लास।